हेलो दोस्तो स्वागत है हमारे इस चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करूंगी SSC CHSL कमबाइंडेड हायर सेकंडरी लेवल के बारे में डिटेल इनफोर्मेशन बताऊंगी दोस्तो यहां पर हम पोश्ट देख लेते हैं कि किन कौन सी पोश्ट निकली हुई है कितनी विकेंसी है और क्या सैल्ली रखी है सो दोस्तो इसमें post की बात करें talvez डिविजन कलर्क junior secretary assistant postal assistant, sorting assistant, data entry operator and data entry operator grade A की post रखी गई है सो दोस्तो अगर मैं यहाँ पर vacancy की बात करूँ तो total vacancy 5000 है अगर मैं इसमें pay scale की बात करूँ तो अगर सभी post के लिए जो pay scale रखा गय है वो है बामन सो से लेकर 20200 तो LDC and JSA में जो grade पे रखा गया है वो 1900 है अगर मैं other post के लिए देखूं तो grade पे जो रखा गया है वो 2400 है दोस्तों अगर मैं यहां सभी post के लिए अगर salary की बात करूं तो जो total salary है वो 55,000 मिलेगी आपको तो दोस्तों अब मैं बात कर लेती हूँ qualification इसमें क्या qualification है 10 प्लस 2 दोस्तों यहां पर आपको 12th pass होना चाहिए अगर मैं यहां पर age limit की बात करूं तो 18 to 27 year age limit रखी गई है दोस्तों अब मैं बात कर लेती है अप्लिकेशन फीज की जैनल एंड ओबीसी के लिए जो अप्लिकेशन फी रखी गई है वो है 100 रुफीज और अधर कटेगरी के लिए SC, ST, female experience सर्विसमेन के लिए जो कोई फीज नहीं रखी गई है तो दोस्तों अम मैं बात कर लेती हूं important date फॉर्म फिल करने की important date क्या starting date क्या रहेगी and last date क्या रहेगी जो फॉर्म फिल करने की starting date रहेगी वो 6 November रखी गई है और last date जो रखी गई है वो 15 December रखी गई है और लाज डेट फॉर पेमेंट जो आप पेमेंट करोगे ओन लाइन अप्लिकेशन फीकी तो वो 17 दिसंबर रखी गई है दोस्तों यहां पर जो हमारा पेपर होगा फस्ट पेपर होगा केंपूटर बेस पर उसकी जो डेट रखी गई है 12 से लेकर 27 अप्रेल के बीज में जो इसका लेट होगा तो दोस्तों आप में बात कर लेती हूं यहां पर की जोब लोकेस्ट जोप लोकेस्ट में आलि इंडिया सप्लाई कर सकते हैं अब दोस्तो और इहां पर बात करेंगे हैं और इसमें अगर second paper की बात करूं टाय टू तो descriptive paper रहेंगे pair end paper mode पे और अगर third की बात करूं टायर third की तो typing test and skill test इसमें रखा गया है दोस्तों अब मैं बात यहां पर कर लेती हूं exam pattern की यहां पर जो हमारा exam pattern दिया है कौन सी subject के लिए कितने question है और maximum marks क्या है timing क्या रहेगी तो दोस्तों बात कर लेते हैं English language के लिए जो हमारे total question रहेंगे वो 25 रहेंगे और maximum marks 50 रहेगा general intelligence के लिए 25 question रहेंगे और maximum marks 50 रखा गया है quantitative aptitude के लिए 25 question रखा गया है and maximum marks जो रखा गया है वो 50 है general awareness के लिए इसी तरह देखूं तो 25 question रखे गये है and maximum marks रखा गया है वो 50 है तो दोस्तों यहाँ पर मैं देख लेती हूँ कि total जो question है वो 100 है और आप देख सकते हैं कि जो maximum marks लिखा हुआ है वो दिया गया है वो आपको maximum marks क्या रहेगा 200 रहेगा अगर मैं यहाँ पर timing की बात करूँ तो one hour सापको timing दी जाएगी दोस्तों यहाँ पर syllabus की बात मैं नहीं की हूँ अभी next वीडियो में syllabus के बारे में detail information बताऊंगी तो दोस्तों आपको इससे related अगर और information चाहिए तो वीडियो के description box में link दिया हुआ है तो वहाँ पर आप click करके देख सकते हैं तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like, subscribe, share जरूर करें